जय हिंद साथियों, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Mukesh Mahendra education पर। जल्दी से आ जाओ देखिए फटाफट सभी सभी को राधे राधे, जय श्री कृष्णा। आज हम बात करने वाले हैं class 12th political science का चैप्टर नंबर टू है, जिसका नाम है प्यारे मित्रों सत्ता के वैकल्पिक केंद्र। ठीक है, तो इससे पहले हमने जो चैप्टर देखा था दो ध्रुवीयता का अंत, उसके अंदर हम देखे थे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन, और आज भी हम देखने वाले दोस्तों चैप्टर नंबर टू सत्ता के वैकल्पिक केंद्र और इसके भी एमसीक्यू। फटाफट शेयर कर दीजिएगा, छोटे छोटे प्रश्न इस वीडियो से बाहर नहीं जाने वाले हैं। वीडियो को आप ध्यानपूर्वक देखें, मैं आपके सामने लघु उत्तरात्मक, दीर्घ उत्तरात्मक, निबंधात्मक सभी प्रकार के प्रश्न करवाने वाला हूं, लेकिन आप सभी का सपोर्ट इसी प्रकार से चाहिए। आप सभी ज़्यादा से ज़्यादा में शेयर करें सभी साथियों के बीच और लाइक शेयर जरूर करें आप। और ठीक है दोस्तों, अब देखिएगा, अब यहाँ पर मैं स्टार्ट करने जा रहा हूँ। इससे पहले एक ज़रूरी बात यह है, अगर आप पूरे में से पूरे नंबर लाना चाहते हैं तो नोट्स तो आपको पढ़ने ही हैं। मेरे द्वारा हस्तलिखित नोट्स जो है आपको पढ़ने ही हैं। अभी जितने भी गवर्नमेंट स्कूल हैं, प्राइवेट स्कूल हैं, टीचर खरीद रहे हैं और अपने स्टूडेंट को वितरित कर रहे हैं, तो आपके पास भी होने जरूरी है। साठ रुपए के अंदर आपको कंप्लीट मिल जाएंगे प्यारे मित्रों, कंप्लीट आपको साठ रुपए के अंदर दोनों बुक, फर्स्ट और सेकंड दोनों बुक आपको एक ई बुक तैयार कर रखी है, वो आपको व्हाट्सएप पर मिलेगी। ठीक है, मेरे व्हाट्सएप नंबर ये दे रखे हैं, आप नोट करो तो नोट कर सकते हो, eight nine double five double six one three zero one. इन नंबरों पर आपको मैसेज करना है, वहां पर आपको ई बुक भेज दी जाएगी। ठीक है, और व्हाट्सएप के व्हाट्सएप पर पीडीएफ के रूप में, तो आप चाहो तो ई मित्रा पे जाके प्रिंट आउट निकलवा सकते हैं, बाकी अपने मोबाइल में पढ़ सकते हो। चलो तो स्टार्ट करते हैं बिना आपका टाइम गवाए। चैप्टर का नाम क्या है, सत्ता के वैकल्पिक केंद्र। ठीक है, तो नोट्स अपनी ई बुक तो आपके पास होनी चाहिए, सभी चैप्टर कंप्लीट मिल जाएंगे साठ रुपए के अंदर। चलो तो पहला चैप्टर, पहला क्वेश्चन है आपके सामने सत्ता के वैकल्पिक केंद्र। ये तो हमारा चैप्टर हो गया। यूरोपीय संघ की स्थापना कब हुई थी, और यह है आपके सामने चार ऑप्शन, जिसमें पहला ऑप्शन है उन्नीस सौ पचासी, उन्नीस सौ नब्बे, उन्नीस सौ इक्यानवे, उन्नीस सौ तिरानवे। तो बताओ देखिए फटाफट इसका आंसर करो देखिए जल्दी से बताओ, यूरोपीय संघ की स्थापना कब हुई थी, जल्दी बताओ, यूरोपीय संघ की स्थापना जो है वो कब हुई थी। तो बिल्कुल बिल्कुल इसका आंसर आप सभी ने दिया होगा। देखिएगा, यूरोपीय संघ की जो स्थापना है वो हुई थी आपके एक नवंबर उन्नीस सौ तिरानवे को। कब हुई थी? एक नवंबर उन्नीस सौ तिरानवे को यूरोपीय संघ की स्थापना हुई थी, ये आपको याद रखना है। लेकिन अगर इसी के तहत मैं आपको और कुछ एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा फैक्ट भी बताऊंगा, वो भी आप याद रखें। जैसे यहां पर पूछा गया यूरोपीय संघ की स्थापना कब हुई, तो हमने आंसर क्या कर दिया, एक नवंबर उन्नीस सौ तिरानवे। तो प्रश्न आप याद रख सकते हैं, क्या याद रख सकते हैं, पूरा याद रखना, यूरोपीय संघ। अगर आपको पूछे कि यूरोपीय संघ की स्थापना, यूरोपीय संघ की डायरेक्ट शॉर्टकट में लिख रहा हूं मैं स्थापना, तो आपको क्या याद रखना है, एक नवंबर। क्या याद रखना है, एक नवंबर उन्नीस सौ तिरानवे। कब? एक नवंबर उन्नीस सौ तिरानवे, ये आपको ध्यान रखना है, एक नवंबर उन्नीस सौ तिरानवे। यहाँ पर शॉर्टकट तरीके में मैंने लिख दिया। अब इसी के तहत एक प्रश्न और बनता है, क्या बनता है बताओ, यूरोपीय यूरोपीय आर्थिक समुदाय, यूरोपीय आर्थिक समुदाय, यूरोपीय आर्थिक समुदाय की स्थापना कब हुई थी बताओ, किसी को पता है यूरोपीय आर्थिक समुदाय की स्थापना कब हुई थी? 25 मार्च उन्नीस सौ सत्तावन को। कब हुई थी? 25 मार्च, आपको याद रखना है 25 मार्च उन्नीस सौ सत्तावन को। ये स्थापना जो है वो कहाँ हुई थी? तो जो इसकी यूरोपीय आर्थिक समुदाय की इसकी जो स्थापना है वो बेल्जियम के अंदर हुई थी। कहाँ हुई थी? बेल्जियम में। तो ये भी आपको याद रखना है। साथ ही और बात करें तो यूरोपीय संघ से ही आपको याद रखना है यूरोपीय संघ की मुद्रा। क्या याद रखनी है? यूरोपीय संघ की मुद्रा। तो यूरोपीय संघ की मुद्रा का क्या नाम है? तो यूरोपीय संघ की मुद्रा का नाम है यूरो। क्या नाम है? यूरो। बस एक के साथ तीन परसेंट फ्री, तो ये आपको याद रखना है। यूरोपीय संघ की स्थापना कब हुई थी? तो उन्नीस सौ तिरानवे, ऑप्शन के अनुसार उन्नीस सौ तिरानवे। वैसे उन्नीस सौ बानवे भी लिख सकते हैं, लेकिन उन्नीस सौ तिरानवे दे रखा ऑप्शन में तो डी राइट हो जाएगा इसका। ओके, चलो नेक्स्ट प्रश्न देखो, देखिए अगला प्रश्न क्या कहता है कि आसियान की स्थापना कब हुई थी? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आसियान, ठीक है। आसियान की स्थापना कब हुई थी? 1960, 1967, 1970, 1976। सभी इसका आंसर कर देगा जल्दी से फटाफट। हाँ जी बिल्कुल बिल्कुल, यूरोपीय सॉरी आर्थिक आसियान की स्थापना क्या कर रहे हैं इसका आंसर? आसियान की स्थापना कब हुई थी? 1967, मतलब उन्नीस सौ सड़सठ में जो है ना, उन्नीस सौ सड़सठ में आसियान की स्थापना हुई थी। अब मैं और एक्स्ट्रा फैक्ट बता रहा हूं, वो भी आप याद रखें। देखो पहला पॉइंट, सबसे पहले तो देखो क्या हो गया, आसियान की क्या हो गई स्थापना, जो कि हमने क्या कर दिया, आसियान की स्थापना कब हुई थी? आसियान की स्थापना, आसियान की स्थापना डायरेक्ट मैंने लिख रहा हूं, आसियान स्थापना कब हुई थी आसियान की? उन्नीस सौ सड़सठ में, 1967 में। अब देखिएगा, अब आपको याद रखना इसका पूरा नाम, आसियान का पूरा नाम क्या है? आसियान का पूरा नाम बताओ। क्षेत्रीय आसियान दक्षिण एशियाई क्षेत्रीय सहयोग संगठन, ठीक है। आसियान का पूरा नाम क्या हो जाएगा? दक्षिण पूर्व, ठीक है मैं पूरा लिख देता हूं ताकि आपको याद रहे, दक्षिण, हिंदी में याद कर लेना वैसे आप, दक्षिण पूर्व एशियाई, दक्षिण पूर्व एशियाई राष्ट्रों का संगठन, राष्ट्रों का संगठन। प्यारे मित्रों एग्जाम में एक भी क्वेश्चन आपके गलत नहीं होना चाहिए और मैं जो प्रश्न करवाऊंगा इनसे बाहर नहीं आने वाले, ये ध्यान रखें। तो दक्षिण पूर्व एशियाई राष्ट्रों का संगठन, ये तो हो गया इसका पूरा नाम। साथ ही आपको और पॉइंट क्या याद रखना है, ये आसियान पूछा जाएगा आपको, क्या पूछा जाएगा प्यारे मित्रों? पूछा जाएगा आपको कि आसियान में कुल सदस्य कितने हैं। देखिएगा, वैसे पहले याद करते हैं हम संस्थापक देश, संस्थापक देश आसियान के कितने संस्थापक देश हैं? तो आसियान के जो है ना पांच संस्थापक देश हैं, ठीक है, जिन्होंने बैंकॉक घोषणा पत्र पर हस्ताक्षर किए थे। बैंकॉक घोषणा पत्र, बैंकॉक घोषणा पत्र पर क्या किए थे? घोषणा पत्र पर हस्ताक्षर किए थे। तो हम कह सकते हैं प्यारे मित्रों, आसियान में अगर पूछा जाए आपको, आपको पूछा जाए कि आसियान के कितने संस्थापक देश हैं, देश हैं, तो पांच संस्थापक देश हैं। अब आखिर वो पांच संस्थापक देश है कौन कौन से? प्यारे मित्रों, आसियान के पांच संस्थापक देश है कौन कौन से? तो आपको याद रखना इंडोनेशिया है, लिख सकते हैं आप पहले नंबर पर। देखो कौन कौन से, इंडोनेशिया हो गया, इंडोनेशिया, इंडोनेशिया। इसके अलावा बात करें तो मलेशिया है, इंडोनेशिया है, मलेशिया है। इसके अलावा और बात करें तो थाईलैंड है, थाईलैंड, इंडोनेशिया, मलेशिया, थाईलैंड। और बात करें तो फिलीपींस, क्या प्यारे मित्रों फिलीपींस, देखिएगा फिलीपींस हैं। इसके अलावा सिंगापुर है, सिंगापुर। ये है, ये आपको नाम याद करने पड़ेंगे प्यारे मित्रों, ध्यान रखें अच्छे से, ठीक है, यहाँ ध्यान रखें अच्छे से, याद करें अच्छे से। देखिएगा पांच संस्थापक देश बैंकॉक घोषणा पत्र पर हस्ताक्षर किया, ये प्रमुख पांच संस्थापक देश हो गए। कुल सदस्य अगर पूछे कि आसियान में कुल सदस्य कितने हैं, तो याद रखें आसियान में कुल सदस्य, अगर मैं आपको पूछूं कि आसियान में कुल सदस्य कितने हैं, तो भाई पहले पांच थे और पांच और बाद में और जुड़ते हैं, तो हम कह सकते हैं आसियान में कुल सदस्य कितने हैं, दस। कितने सदस्य प्यारे मित्रों, दस आसियान में सदस्य। तो कहने का मतलब आपको याद हुआ कि नहीं हुए, पॉइंट बाय पॉइंट। देखो प्रश्न आया आपके सामने, आसियान की स्थापना कब हुई, तो हमने कहा कि आसियान की स्थापना 1967 में हुई, उन्नीस सौ सड़सठ में हुई। फिर देखो स्थापना हो गई, पूरा नाम क्या है, दक्षिण पूर्व एशियाई राष्ट्रों का संगठन। साथ ही संस्थापक देश कितने, पांच, जिन्होंने कौन से पत्र पर हस्ताक्षर किया, बैंकॉक घोषणा पत्र पर हस्ताक्षर किया। और पांच संस्थापक देश कौन कौन से हैं, Indonesia, Malaysia, Thailand, Philippines, Singapore, ठीक है। और कुल सदस्य इसमें अब कितने, दस हैं, ठीक है, पांच और जुड़ते हैं। तो ये पॉइंट आपको याद रखना है, ओके। अब यहां पर क्या प्यारे मित्रों, वैसे एक एग्जाम में प्रश्न पूछा जाता है कि आसियान के स्तंभों के नाम बताओ, आसियान के कितने स्तंभ हैं। तो देखो आसियान के कितने स्तंभ हैं, मैं यहां पर तो बात नहीं कर सकता, लेकिन मैं इसको यहां पर अलग से बता देता हूं आपको। देखो आसियान के स्तंभ देखिएगा, आसियान के, आसियान, आसियान के स्तंभ। तो प्यारे मित्रों आपको याद रखना है आसियान के आसियान के कितने स्तंभ हैं। तो आसियान के जो है ना, आसिया आसियान के जो है वो तीन स्तंभ हैं। कितने स्तंभ है आसियान के? तीन स्तंभ है। वो कौन कौन से स्तंभ है वो भी बात करते हैं अभी। देखिएगा सबसे पहले नंबर पर लगाना आसियान, देखिएगा आसियान, आसियान सुरक्षा, आसियान सुरक्षा समुदाय, ठीक है, आसियान सुरक्षा समुदाय, ये आसियान का क्या हो गया, पहला स्तंभ हो गया। दूसरा आप लगाओ भाई यहाँ पर आसियान, ठीक है, आसियान, आसियान आर्थिक समुदाय, आसियान आर्थिक समुदाय, तो ये हो गया दूसरा स्तंभ। इसके अलावा अपना तीसरा स्तंभ हो गया आसियान सामाजिक आर्थिक, आसियान, देखिएगा आसियान, आसियान सामाजिक, आसियान सामाजिक सांस्कृतिक समुदाय, सांस्कृतिक समुदाय, ठीक है। तो इस प्रकार से देखेंगे तो ये आसियान के क्या है, प्रमुख तीन स्तंभ हैं। तो ये तीनों स्तंभ आपको याद होने चाहिए। देखते हैं अगला प्रश्न क्या कहता है आपके सामने, मार्शल योजना की शुरुआत कब हुई थी? वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। देखो अभी क्या है आपके सामने मैं ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन करा रहा हूँ वन लाइनर के रूप में, आप टेंशन मत लीजिएगा, बड़े क्वेश्चन भी मैं करवाऊंगा, जल्द से अलग से वीडियो आएगा। बताओ देखे उन्नीस सौ बयालीस, उन्नीस सौ अड़तालीस, उन्नीस सौ बावन, उन्नीस सौ छप्पन, याद करो अच्छे से, ठीक है, मेरिट में आओ अच्छे से।
अच्छे से पढ़ो और अच्छे से याद करो प्यारे मित्रों, मार्शल योजना की शुरुआत कब हुई थी? देखिएगा आपके सामने चार ऑप्शन दे रखे, फटाफट आंसर कर देगा। 1948 मतलब 1948 में। अब आपको क्या प्रश्न पूछा जाएगा प्यारे मित्रों, मार्शल योजना, मार्शल प्लान कब से कब तक चला? तो मार्शल प्लान है ना, याद रखना अच्छे से, भूलना नहीं अच्छे से। देखिएगा मार्शल योजना, मार्शल योजना, हम मार्शल प्लान भी कह सकते हैं, मार्शल प्लान भी कह सकते हैं, मार्शल योजना को मार्शल प्लान भी कह सकते हैं। तो प्यारे मित्रों मार्शल योजना या मार्शल प्लान कब से कब तक चला? तो ये चला था आपके 1948 से उन्नीस सौ बावन तक, ठीक है। अब क्या है आखिर ये, क्या है मार्शल योजना, ये क्या है मार्शल प्लान, अभी जानते हैं। परिभाषा आपको एग्जाम में पूछीजिए तो आपको लिखना है इस तरीके से। देखिएगा अमेरिका ने, प्यारे मित्रों अमेरिका ने क्या किया, अमेरिका ने पश्चिमी यूरोप, ठीक है, अमेरिका ने पश्चिमी यूरोप की अर्थव्यवस्था, अमेरिका ने पश्चिमी यूरोप की अर्थव्यवस्था को सुधारने के लिए, क्या प्यारे मित्रों, ठीक है, जो पश्चिमी यूरोप था उसकी अर्थव्यवस्था को सुधारने के लिए, सुधारने के लिए एक योजना बनाई, सुधारने के लिए, सुधारने के लिए एक योजना या फिर एक प्लान बनाया, एक योजना या प्लान बनाया, प्लान बनाया। कब बनाया ये प्लान? ये बनाया था 1948 में, ठीक है, जिसे हम क्या कहते हैं, जिसे मार्शल योजना, जिसे मार्शल योजना, मार्शल योजना या फिर कह सकते हैं मार्शल प्लान। क्या कह सकते हैं? मार्शल प्लान, मार्शल प्लान कहते हैं। बस ये आपको याद रखना है। तो परिभाषा इस तरीके से लिख सकते हैं। क्या है मार्शल योजना? तो अमेरिका ने पश्चिमी यूरोप की अर्थव्यवस्था को सुधारने के लिए एक योजना, एक प्लान बनाया जिसे मार्शल योजना कहा गया, और यह 1948 से उन्नीस सौ बावन तक जारी रहा। बस ये याद रखना है और कुछ नहीं। तो very very most important question है, मार्शल योजना की शुरुआत कब हुई थी? तो आपको करना है 1948, ठीक है। चलो नेक्स्ट प्रश्न देखो, देखिए अगला पांचवा प्रश्न है, जय जवान जय किसान, जय जवान जय किसान, जय जवान जय किसान का नारा किसने दिया था? प्यारे मित्रों किसने दिया था नारा? देखिएगा ये जब नारा दिया था, बताओ देखो फटाफट, जय जवान जय किसान का नारा इंदिरा गांधी, लाल बहादुर शास्त्री, सुभाष चंद्र बोस, पंडित जवाहरलाल नेहरू। जी जी बिल्कुल बिल्कुल, फटाफट इसका आंसर करो देखे जल्दी से। और आप सभी के कितने क्वेश्चन राइट होते हैं ये भी मुझे कमेंट बॉक्स में आप जरूर बताना, ठीक है। चलो क्या क्या दे रहे हो इसका आंसर? जय जवान जय किसान का नारा लाल बहादुर शास्त्री, बिल्कुल सही दिया आप सभी ने। देखिएगा लाल बहादुर शास्त्री इसका राइट आंसर हो जाएगा। लाल बहादुर शास्त्री जी ने कौन सा नारा दिया था? जय जवान जय किसान, जय जवान जय किसान, ठीक है।
अगर मैं पूछूं था ना अच्छे से कि जय जवान, अगर मैं पूछूं अच्छे से, याद हो रहा कि नहीं हो रहा है? याद हो रहा है ना? ठीक है। जय जवान जय किसान का नारा लाल बहादुर शास्त्री, जय जवान जय किसान जय विज्ञान का नारा अटल बिहारी वाजपेयी। अब यार वो जय विज्ञान क्या लाग गयो, वो जय विज्ञान भी है दोस्तों, जय विज्ञान, जय जवान जय किसान तो लाल बहादुर शास्त्री करना है, और पीछे जय विज्ञान और लग जाए तो फिर अटल बिहारी वाजपेयी करना है। तो ये भूलना मत और गलत मत कर देना, ठीक है, नहीं तो मैंने पता को फूफड़ी बोल दी। देखिएगा तो आपको लिखना अच्छे से, सबसे पहला पॉइंट आपको क्या लिखना है, इंदिरा गांधी आ रही है, इंदिरा गांधी। तो इंदिरा गांधी ने नारा कौन सा दिया था, तो मैं यहाँ पर डायरेक्ट लिख रहा हूं दोस्तों, ठीक है, मैं डायरेक्ट लिख रहा हूं, डायरेक्ट इंदिरा गांधी। इंदिरा गांधी ने कौन सा नारा दिया था, गरीबी हटाओ का नारा दिया था, गरीबी हटाओ का। तो आप लिख सकते हैं कि गरीबी हटाओ का नारा किसने दिया था, तो गरीबी हटाओ का नारा दिया था प्यारे मित्रों, गरीबी हटाओ का नारा किसने दिया था, इंदिरा गांधी ने। और यहीं पर नोट लग, नोट लिखो आप, नोट लगा के लिखो कि क्या रहा लिखो दोस्तों, इंदिरा इंदिरा हटाओ का नारा, इंदिरा हटाओ का नारा। मैं अगर पूछूं आपको कि इंदिरा हटाओ का नारा, अब देखो इंदिरा गांधी ने तो कहा कि गरीबी को हटाओ, अब नारा और लग गया इंदिरा हटाओ। तो देखिएगा गरीबी हटाओ का नारा तो इंदिरा गांधी जी ने दिया था, और इंदिरा हटाओ का नारा किसने दिया था, तो ये विपक्षी गठबंधन था जिसका नाम था ग्रैंड अलायंस, ठीक है। तो इंदिरा हटाओ का नारा किसने दिया था, ग्रैंड अलायंस ने, ग्रैंड अलायंस ने, ग्रैंड अलायंस जयप्रकाश नारायण ने, ठीक है, इन्होंने दिया था कौन सा नारा, इंदिरा हटाओ का नारा। अब यहीं पर आपको लिखना प्यारे मित्रों, क्या लिखना आपको अच्छे से, आपको लिखना है अच्छे से और देखना भी अच्छे से। तो देखो सबसे पहले इंदिरा हटाओ हो गया, इसके अलावा संपूर्ण क्रांति, एक नारा है संपूर्ण क्रांति। ये संपूर्ण क्रांति का नारा किसने दिया था, तो संपूर्ण क्रांति का जो नारा दिया था वो दिया था जेपी नारायण, जिसको हम कह सकते हैं जयप्रकाश नारायण। जेपी नारायण ने कौन सा नारा दिया था, तो जेपी नारायण ने दिया था संपूर्ण क्रांति का। अब देखिएगा सुभाष चंद्र बोस भी ऑप्शन में है। अरे तुम मुझे खून दो, तुम मुझे खून दो, मैं तुम्हें पढ़ाई दूंगा, नहीं तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आजादी दूंगा। दोस्तों ये नारा है, ठीक है, ध्यान रखना अच्छे से, तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आजादी दूंगा। तो ये ध्यान रखना सुभाष चंद्र बोस ने, सुभाष चंद्र बोस ने नारा कौन सा दिया, सुभाष चंद्र बोस ने कहा, सुभाष चंद्र बोस ने क्या दिया दोस्तों नारा कि तुम मुझे खून दो, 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 मैं तुम्हें क्या दूंगा, मैं तुम्हें आजादी दूंगा, मैं तुम्हें क्या दूंगा, आजादी दूंगा। तो ये याद रखना आपको अच्छे से, याद रखना अच्छे से, भूलना मत अच्छे से। देखिएगा तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आजादी दूंगा, तो ये नारा दिया था दोस्तों सुभाष चंद्र बोस ने, आपको याद रखना अच्छे से, <laughs> ठीक है। हाँ याद हो रही है, याद हो रही है ना दोस्तों, अच्छे से याद होने चाहिए। लाइक करो, शेयर करो अपने सभी साथियों के बीच। चलो तो आगे देखते हैं। इसके अलावा पंडित जवाहरलाल नेहरू, इन्होंने तो देखो चौदह पंद्रह अगस्त की मध्य रात्रि ही, आधी रात ही, और भाषण स्टार्ट कर दिया दोस्तों। भाषण को नाम बड़ो अजीब है, क्या नाम है दोस्तों, भाग्य वधु से चिर प्रतीक्षित भेंट, जिसे इंग्लिश में कहते हैं ट्रस्ट विद डेस्टिनी। तो ये भी आपको याद रखना है। देखिएगा पंडित जवाहरलाल नेहरू का तो मुझे कुछ याद नहीं रहा, लेकिन मैं ये भी जानता हूं कि ये भारत के क्या है, प्रथम प्राइम मिनिस्टर हैं, प्रधानमंत्री हैं। तो इन्होंने कौन सा भाषण दिया था, भाषण का नाम वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, क्या है प्यारे मित्रों? ट्रिस्ट विद डेस्टिनी। ओ हो हो हो, ट्रिस्ट विद डेस्टिनी क्या है प्यारे मित्रों? ट्रिस्ट विद डेस्टिनी, हाँ ट्रिस्ट विद डेस्टिनी। और हिंदी में क्या बोले इसको? देखिएगा, भाग्य वधु से चिर प्रतीक्षित भेंट, भाग्य वधु से चिर प्रतीक्षित भेंट, चिर प्रतीक्षित भेंट, चिर प्रतीक्षित भेंट, चिर प्रतीक्षित भेंट, ये आपको याद रखना है हिंदी में। तो बिल्कुल अब देखो ये हो गए नारा, सुभाष चंद्र बोस हो गया, लाल बहादुर शास्त्री हो गया, इंदिरा गांधी जी हो गया, और भी नारा है बताओ देखे, और भी नारा बहुत सा दिया दोस्तों, कौन कौन सा नारा दिया और भी बस और दिए होंगे। तो ये मेन मेन तो आपको याद रखना ही है कि भाई देखो जय जवान जय किसान का नारा पूछे तो आपको लाल बहादुर शास्त्री करना है। एक और लिखा है नहीं मैंने, तो इसको भी लिख दो भाई, इसको लिख दो यहाँ पर लगा के। देखो जय जवान, बोलो जय जवान और जय किसान, जय जवान जय किसान, जय जवान जय किसान। इसके अलावा जय विज्ञान, हाँ देखो जय विज्ञान, तो ये नारा किसका है? तो ये नारा है अटल बिहारी, अटल बिहारी, अटल बिहारी वाजपेयी, अटल बिहारी वाजपेयी ने, अटल बिहारी वाजपेयी ने, ठीक है। ये अर्पण की भूमि है, ये तर्पण की भूमि है, ठीक है। तो ये इन्होंने कहा था जय जवान जय किसान जय विज्ञान, अटल बिहारी वाजपेयी ने। चलो तो अब बात करते हैं आगे, अगला प्रश्न देखते हैं फटाफट। यूरोपीय संघ की मुद्रा, अब देखो ये प्रश्न मैंने उस चैप्टर के अंदर भी करवाया था दो ध्रुवीयता के अंदर में, लेकिन ये वापस चैप्टर में भी दे रखा है तो इसको और दे देते हैं। यूरो, डॉलर, पाउंड, रुपया, यूरोपीय संघ की मुद्रा का नाम जल्दी बताओ। देखें, यू से यूरोपीय संघ, यू से यूरो, यू से यूरोपीय संघ, यू से यूरो, ये रहा यूरो। तो बस ये याद हो गया आप सभी को, यू से यूरोपीय संघ, यू से यूरो। अब आपको क्या क्या याद रखना, देखो मैं डायरेक्ट अगर आपको पूछूं, ठीक है, यूरोपीय संघ, मैं डायरेक्ट पूछूं चाहे इनडायरेक्ट पूछूं, लेकिन आपको आंसर आना चाहिए फटाक से। देखिएगा यूरोपीय संघ की मुद्रा का नाम क्या है? यूरो। यूरोपीय संघ की मुद्रा का नाम क्या है? यूरो। अगर देखो यहाँ पर डॉलर दे रखा है, मैं तो डॉलर में झूलूला, वो डॉलर नहीं, यहाँ पर पैसा है प्यारे मित्रों, पैसा रुपया, ठीक है, रुपया अमेरिका में डॉलर बोले डॉलर, पैसा ने क्या बोले डॉलर। तो याद रखना अमेरिका की मुद्रा का नाम अगर पूछे, अमेरिका की मुद्रा का नाम क्या है, तो अमेरिका की मुद्रा का नाम है डॉलर, ठीक है। अट अमेरिका वाला अट भारत में आर के दियो के डॉलर में, तो डायरेक्ट हिंदा दिला दोस्तों चक्री डॉलर में, है ना, डॉलर। तो ध्यान अमेरिका की मुद्रा का नाम डॉलर है। डॉलर थोड़ा मैं साइड देखो सही लिखो दोस्तों, थाने आज सच में डॉलर समझ लेला, डॉलर है डॉलर, ठीक है, डॉलर। इसके अलावा बात करें तो भाई पाउंड, और पाउंड तो सब जानते हैं इंग्लैंड की मुद्रा है, इंग्लैंड की मुद्रा, इंग्लैंड की मुद्रा का नाम याद रखना है, इंग्लैंड की मुद्रा का नाम है पाउंड। इंग्लैंड की जो मुद्रा है, इंग्लैंड की मुद्रा उसका नाम क्या है? पाउंड, पाउंड, बस। उसी प्रकार रुपया, रुपया तो कौन नहीं जानते हैं, भारत की मुद्रा का नाम है रुपया, भारत की मुद्रा का नाम क्या है? रुपया है, रुपया। उसी प्रकार एक और याद रख लेना, रूस की मुद्रा का नाम, देखो रूस की मुद्रा का नाम क्या है, तो रूस की मुद्रा का नाम है रूबल।
रूस की मुद्रा का नाम क्या है? रूस की मुद्रा का नाम है रूबल। रूस की मुद्रा का नाम क्या है? Rouble. Rouble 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 rouble. और रूस के संसद का नाम क्या है? तो रूस के अगर पूछे कि रूस की संसद का नाम क्या है, तो रूस की संसद का नाम है Duma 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 Duma. बस ये याद रखे अच्छे से, भूलना नहीं अच्छे से, ठीक है, याद रखना अच्छे से, ध्यान रखो, भूलना नहीं अच्छे से, याद रखना। चलो आगे बात करते हैं। अगला प्रश्न है आपके सामने सातवां प्रश्न कि भारत में राज्य पुनर्गठन आयोग की स्थापना जो है वो कब हुई थी? बताओ देखे 1950, 1953, 1956, 1959। जल्दी बताओ देखे फटाफट आंसर। आप सभी के सामने क्वेश्चन है, राज्य पुनर्गठन आयोग की स्थापना जो है वो कब हुई थी? तो प्यारे विद्यार्थियों बिल्कुल आप सभी को पता, सभी ने आंसर किया है 1953, मतलब उन्नीस सौ तिरपन के अंदर। कब? उन्नीस सौ तिरपन में आप सभी याद रखना राज्य पुनर्गठन आयोग की क्या हुई थी, स्थापना हुई थी। अब देखो यहीं पर मैं प्रश्न पूछूं आपको, क्या पूछूं, प्रश्न पूछूं, देखिएगा आपको लिखना है राज्य पुनर्गठन। देखिएगा राज्य पुनर्गठन, राज्य पुनर्गठन। मैं अगर पूछूं आपको कि राज्य पुनर्गठन आयोग की स्थापना कब हुई थी, तो आपका आंसर आएगा स्थापना कब हुई थी, तो स्थापना आएगा आंसर उन्नीस सौ तिरपन में। उन्नीस सौ तिरपन में राज्य पुनर्गठन आयोग की स्थापना हुई थी। मैं अगर पूछूं कि राज्य पुनर्गठन आयोग को पारित कब किया, तो इसको पारित किया प्यारे मित्रों उन्नीस सौ छप्पन में। उन्नीस सौ छप्पन में इस आयोग को पारित किया। देखिएगा यहां पर याद रखेंगे प्यारे मित्रों, इस आयोग के अंदर, इस आयोग के अंदर मतलब राज्य पुनर्गठन आयोग में, इस आयोग में मान लिया गया, इस आयोग में मान लिया गया, मान लिया गया कि राज्य का जो पुनर्गठन होगा, राज्य का जो पुनर्गठन होगा, राज्य का पुनर्गठन वो किसके आधार पर होगा? राज्य का जो पुनर्गठन है, राज्य का पुनर्गठन वो भाषा के आधार पर होगा। किसके आधार पर होगा? भाषा के आधार पर। किसके आधार पर होगा? भाषा के आधार पर होगा। तो हम ये कह सकता हूं, मैं ये कह सकता हूं अच्छे से, देखिएगा मैं यहां पर कह सकता हूं कि भाषा के आधार पर अगर पहला राज्य कौन सा बना, तो सभी का आंसर क्या होगा प्यारे मित्रों? भाषा के आधार पर। देखिएगा भाषा के आधार पर, भाषा के आधार पर पहला राज्य कौन सा बना, तो भाषा के आधार पर पहला राज्य बना था प्यारे मित्रों आंध्र प्रदेश। कौन सा बना था? आंध्र प्रदेश, आंध्र प्रदेश, आंध्र प्रदेश, आंध्र प्रदेश। आपको याद रखना अच्छे से, ठीक है। अब देखो वैसे तो देखो राज्य बने थे, ये डेट वैसे चैप्टर के अंदर अलग से वो चैप्टर आएगा उसमें करवा देंगे। 1960 में गुजरात महाराष्ट्र बने थे, उन्नीस सौ छियासठ में पंजाब से अलग करके हरियाणा हिमाचल प्रदेश बन गए थे, दो हज़ार ईस्वी में छत्तीसगढ़ झारखंड उत्तराखंड बन गए थे। कुछ डेट है वो आपको याद होनी चाहिए, मैं अगले जो है ना चैप्टर आएगा उसमें करवा देंगे। बस आपको यही याद रखना इस चैप्टर में, जैसे इस क्वेश्चन में भारत में राज्य पुनर्गठन आयोग की स्थापना कब हुई थी, तो उन्नीस सौ तिरपन में, ठीक है। चलो नेक्स्ट प्रश्न देखो, देखिए आठवां, जर्मनी का एकीकरण जो है वो कब हुआ था? आपके सामने चार ऑप्शन दे रखे हैं, 1960, 1990, 1980, उन्नीस सौ बानवे।
तो जल्दी देखो इसका आंसर करो फटाफट, फटाफट आंसर करो। देखिए जर्मनी का एकीकरण कब हुआ था? तो जर्मनी का एकीकरण हुआ था प्यारे मित्रों यहाँ पर 1990 के अंदर। कब हुआ था? 1990 में। याद रखेंगे आप सभी किसका एकीकरण हुआ था? जर्मनी का एकीकरण हुआ था। ये तो जो है ना ये क्वेश्चन, ये तो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। इस क्वेश्चन को आप तुरंत याद कर लेना। और मैं यहाँ पर देखिएगा, जिसको भी अगर नोट्स चाहिए ना, जिसको भी अगर नोट्स चाहिए तो मेरे व्हाट्सअप नंबर है, व्हाट्सअप नंबर, इन नंबरों पर मैसेज आप कर देना, ठीक है। मैं यहाँ पर लिख देता हूँ आपके व्हाट्सअप नंबर, व्हाट्सअप नंबर देखिएगा, व्हाट्सअप नंबर, मेरे व्हाट्सअप नंबर आप जरूर नोट कर लेना। ये है eight nine double five double six one three zero one, ठीक है। नोट्स के लिए इन नंबरों से जो है नोट्स अगर चाहिए आपको, नोट्स के लिए मैसेज करें, नोट्स के लिए मैसेज करें, ध्यान रखें। अगर आपको नोट्स चाहिए ना तो इन नंबरों पर आप मैसेज कर सकते हो, मैसेज करना, ओके। चलो और आगे बात करते हैं, अगला प्रश्न देखें। अगला प्रश्न है आपके सामने, संविधान के अनुच्छेद तीन सौ बावन के अनुसार आपातकाल की घोषणा कौन कर सकता है? राष्ट्रपति, और बताओ देखिए प्रेसिडेंट, प्रधानमंत्री, प्राइम मिनिस्टर, लोकसभा अध्यक्ष या स्पीकर या राज्यसभा अध्यक्ष। फटाफट आंसर करो इसका, जल्दी बताओ देखिए फटाफट, जल्दी बताओ देखिए फटाफट, सभी आंसर सभी बताओ देखिए फटाफट। हाँ, संविधान के अनुच्छेद तीन सौ बावन के अनुसार आपातकाल की घोषणा कौन कर सकता है? देखिएगा, बिल्कुल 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 यहाँ पर सबके आंसर आने लग गए हैं। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट हो जाएगा, राष्ट्रपति। क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर? राष्ट्रपति हो जाएगा। ध्यान रखें अच्छे से दोस्तों, राष्ट्रपति, राष्ट्रपति। देखिएगा अब मैं यहाँ पर बात करता हूं, वैसे संविधान, अपने संविधान की बात करें तो संविधान के भाग कितने हैं? तो संविधान के भाग है बाईस। कितने भाग है संविधान के? संविधान के भाग बाईस है। अनुच्छेद की बात करें तो अनुच्छेद की बात करें तो अनुच्छेद है तीन सौ पंचानवे। कितने अनुच्छेद है? तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद है। अनुसूची की बात करें तो बात करें तो अनुसूची तो आठ, अपने संविधान में कितने? बारह अनुसूची है। पहले आठ थी, मूल अनुसूची आठ थी, चार और ऐड कर दी गई, ठीक है। नौवीं, दसवीं, ग्यारहवीं, बारहवीं चार और ऐड की गई, अब बारह अनुसूची है। तो पूछे संविधान में भाग कितने? तो बाईस भाग है। अनुसूची तीन सौ पचानवे और अनुसूची, अनुसूची बारह और अनुच्छेद तीन सौ पचानवे। अब देखो संविधान के अनुच्छेद तीन सौ बावन के अनुसार आपातकाल की घोषणा जो है ना, आपातकाल की घोषणा वो कौन कर सकता है? तो वो राष्ट्रपति कर सकता है, ये आपको याद रखना है। अब देखो भारत के आपातकाल की घोषणा कब की गई थी? भारत में देखो मैं यहां पर लिख रहा हूं, भारत में, भारत में आपातकाल, भारत में आपातकाल की घोषणा कब हुई थी प्यारे मित्रों? अच्छे से बताओ देखें, पच्चीस जून उन्नीस सौ पचहत्तर। कब हुई थी? पच्चीस जून उन्नीस सौ पचहत्तर। क्या याद रखना अच्छे से, पच्चीस जून उन्नीस सौ पचहत्तर को क्या हुई थी? भारत में आपातकाल की घोषणा हुई थी। यह आपको याद रखना है, भूलना नहीं है। भारत में आपातकाल की घोषणा कब हुई थी? तो मैंने बता दिया है आप सभी को। देखिएगा घोषणा पच्चीस जून उन्नीस सौ पचहत्तर को हुई थी, ठीक है, ये आपको याद रखना है। देखो और क्या याद रखना है, और भी बताओ देखें, आपातकाल की जब घोषणा हुई थी तो उस समय भारत के प्राइम मिनिस्टर कौन थे? उस समय भारत के प्राइम मिनिस्टर कौन थे? तो उस समय भारत के जो प्राइम मिनिस्टर थे, प्रधानमंत्री, मैं यहाँ पर लिख रहा हूँ प्रधानमंत्री, डायरेक्ट लिख रहा हूँ पीएम। उस समय जो पीएम थे, पीएम इंदिरा गांधी जी। पीएम कौन है भाई? इंदिरा गांधी। याद रखेंगे, पीएम याद रखेंगे, प्रधानमंत्री, प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी। साथ ही बात करें प्रेसिडेंट अपने राष्ट्रपति, राष्ट्रपति कौन थे? ठीक है, राष्ट्रपति, तो राष्ट्रपति थे प्यारे मित्रों फखरुद्दीन। कौन थे? फखरुद्दीन। फखरुद्दीन याद रखेंगे अच्छे से, फखरुद्दीन अली मोहम्मद, फखरुद्दीन अली मोहम्मद, ठीक है, फखरुद्दीन अली मोहम्मद, मोहम्मद ऐसा कुछ नाम मिलेगा आपको, फखरुद्दीन अली थे, ठीक है। यहाँ पर मोहम्मद लगा दो भाई, मोहम्मद ऐसा कोई नाम था इनका, तो ये थे, ठीक है, ये राष्ट्रपति थे, ठीक है। प्रधानमंत्री पूछे तो इंदिरा गांधी और राष्ट्रपति पूछे जब आपातकाल लगा था 25 जून उन्नीस सौ पचहत्तर को, उस समय प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी और राष्ट्रपति फखरुद्दीन अली मोहम्मद। अब देखो यहाँ पर याद क्या करना है, और भी बताऊं देखे था याद अच्छे से आपको याद करना है। अभी अनुसूची आ गई, अब क्या है आपके सामने अनुच्छेद आया था, अनुच्छेद। चलो देखो कि संविधान के अनुच्छेद तीन सौ बावन, अब देखो तीन सौ बावन है ना, तो इसको उधेड़ता हूं मैं, कब अनु उधेड़ता हूं, देखो अनुच्छेद तीन सौ बावन, अनुच्छेद तीन सौ बावन, अनुजो अनुच्छेद जो तीन सौ बावन है राष्ट्रीय आपातकाल, कि राष्ट्रीय आपातकाल कब लगा, ये जो राष्ट्रपति है शासन ये कब लगा, तो राष्ट्रीय आपातकाल जो लगा था आपके अनुच्छेद तीन सौ बावन के तहत लगता है राष्ट्रीय आपातकाल। अगर देश में राष्ट्रीय आपातकाल लगाना तो वो किस अनुच्छेद के तहत लगेगा, अनुच्छेद तीन सौ बावन के तहत। किस अनुच्छेद के तहत लगेगा, अनुच्छेद तीन सौ बावन के तहत। उसी प्रकार से अनुच्छेद तीन सौ छप्पन, छप्पन के तहत क्या लगेगा बताओ, राष्ट्रपति राष्ट्रपति शासन। ये जो है ना, ये तीन सौ बावन के अनुसार आपातकाल की घोषणा कौन सकता है, अनुच्छेद तीन सौ बावन में तो राष्ट्रीय आपातकाल लगेगा। राष्ट्रपति जो शासन है प्यारे मित्रों, राष्ट्रपति शासन, राष्ट्रपति शासन, राष्ट्रपति शासन जो है ना, राष्ट्रपति शासन ये आपके अनुच्छेद तीन सौ छप्पन के तहत। उसी प्रकार अनुच्छेद तीन सौ साठ की बात करें तो अनुच्छेद तीन सौ साठ में जो है ना, संविधान में अगर पैसों संबंधी कोई संकट आ जाए, वित्तीय आपातकाल, वित्तीय आपातकाल जो है वो किसके तहत लगेगा, वित्तीय आपातकाल लगेगा आपके अनुच्छेद तीन सौ साठ के तहत। और एक और अनुच्छेद लगा दो, अनुच्छेद तीन सौ सड़सठ। कहते हैं कि भाई संविधान के अंदर हमें कुछ, ये संविधान की प्रक्रिया अच्छी नहीं है, इसमें कुछ बदलाव करने की जरूरत है। अगर आपको संशोधन करना है इसमें तो किस संविधान, किस अनुच्छेद के तहत संविधान में संशोधन करेंगे, तो अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ, आर्टिकल अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ संविधान में संशोधन। तो याद रखें, अगर संविधान में अगर संशोधन करना है, संविधान में अगर बदलाव करना है, संविधान में संशोधन करना है तो किस अनुच्छेद के तहत करेंगे, अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ के तहत। ये भी याद रखें। देखो अनुच्छेद ही आ रहा है तो मैं यहाँ पर एक और पॉइंट लिखा देता हूं, अनुच्छेद तीन सौ सत्तर। ये अनुच्छेद तीन सौ सत्तर आपको पता होगा किस राज्य को किस राज्य को दिया गया था, जम्मू कश्मीर को दिया गया था। जम्मू कश्मीर, जम्मू कश्मीर, जम्मू कश्मीर को दिया गया था एक विशेष अधिकार, विशेष अधिकार, विशेषाधिकार, ठीक है, ये विशेष अधिकार दिया गया था, लेकिन वर्तमान में इसे हटा दिया गया है, ठीक है। जम्मू कश्मीर को दिया गया था एक विशेष अधिकार, लेकिन अब वर्तमान में जो है इसे हटा दिया गया है। तो प्यारे मित्रों यहाँ पर लिख सकते हैं वर्तमान में ये नहीं है, वर्तमान में इसे हटा दिया गया है। वर्तमान में मैं डायरेक्ट लिख रहा हूँ, क्रॉस कर दे रहा हूँ, हटा दिया गया है अनुच्छेद 370 को, ठीक है। बस ये याद रखें अच्छे से, संविधान के अनुच्छेद तीन सौ बावन के अनुसार आपातकालीन घोषणा कौन कर सकता है, तो वो राष्ट्रपति कर सकता है। ओके, चलो बाकी अनुच्छेद ये लिखा दिए, ये सब आपको याद रखना है। अगला प्रश्न है कि भारत ने लुक ईस्ट की नीति जो है वो कब अपनाई? भारत ने लुक ईस्ट की नीति कब अपनाई थी? दो नीतियां हैं, एक तो है लुक ईस्ट और एक है एक्ट ईस्ट। तो देखो भारत की दो नीतियां हैं, कौन कौन सी नीतियां हैं भारत की, तो याद रखें, एक तो है प्यारे मित्रों लुक ईस्ट, कौन सी नीति है? लुक ईस्ट, लुक ईस्ट, और एक है आपके सामने एक्ट ईस्ट, कौन सी? Act east. तो देखिएगा जो एक्ट ईस्ट है और लुक ईस्ट है, जो लुक ईस्ट है इसे अपनाया गया था उन्नीस सौ इक्यानवे के अंदर। कब? उन्नीस सौ इक्यानवे में। तो याद रखें उन्नीस सौ इक्यानवे में, और एक्ट ईस्ट आपके 2014 के अंदर। तो ये याद रखें भारत ने लुक ईस्ट की नीति कब अपनाई, तो इस लुक ईस्ट की नीति अपनाई थी उन्नीस सौ इक्यानवे के अंदर, और एक्ट ईस्ट नीति दो हज़ार चौदह के अंदर। तो ये याद रखें। अगला प्रश्न देखो, पंचशील समझौता कब हुआ था? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है प्यारे मित्रों, पंचशील समझौता कब हुआ था ये याद करना अच्छे से, ठीक है। पंचशील समझौता कब हुआ बताओ, देखे उन्नीस सौ बानवे, उन्नीस सौ बावन, उन्नीस सौ चौवन, उन्नीस सौ छप्पन, उन्नीस सौ साठ। क्या कर रहे हो इसका आंसर? पंचशील समझौता कब और किसके मध्य हुआ था? जैसे हमने पढ़ा नहीं क्या, शिमला समझौता है, ताशकंद समझौता है, भारत पाकिस्तान के बीच ताशकंद, शिमला समझौता भारत पाकिस्तान, उसी प्रकार पंचशील समझौता है। तो देखो यहां पर लिखो पंचशील समझौता। सबसे पहले तो इसका आंसर करो आप सभी, क्या कर रहे हो इसका आंसर? पंचशील समझौता, क्या कर रहे हो इसका आंसर प्यारे मित्रों? हाँ बिल्कुल, जिन्होंने उन्नीस सौ चौवन किया उन सभी का राइट है उन्नीस सौ चौवन में। अब सबसे पहले तो आपको याद रखना है कि ये हुआ कब, कब हुआ ये? ये हुआ था आपके उनतीस अप्रैल, उनतीस अप्रैल उन्नीस सौ चौवन को। उनतीस अप्रैल उन्नीस सौ चौवन को पंचशील समझौता हुआ। किसके मध्य हुआ था? तो बात करते हैं मध्य, तो किसके मध्य हुआ था? भारत, भारत व चीन, भारत व चीन के बीच हुआ था पंचशील समझौता। ये आपको याद रखना बहुत जरूरी है, भारत और चीन के बीच, ठीक है। तो पंचशील समझौता हुआ कब? उनतीस अप्रैल उन्नीस सौ चौवन को। किस किस के, किस देश के मध्य हुआ? तो भारत व चीन के बीच। तो इसका ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? बी यहाँ पर राइट हो जाएगा। बस ये थे हमारे सामने कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि हमने एक ही वीडियो में देखे हैं। प्यारे विद्यार्थियों, आज का टॉपिक कैसा लगा आप सभी को? अगर अच्छा लगा है तो लाइक करें, चैनल पर नहीं तो सब्सक्राइब करें, लेकिन नोट्स आपके पास होने चाहिए। ओके, साठ रुपए के अंदर कंप्लीट मिल जाएंगे, व्हाट्सएप पर मैसेज आप कर सकते हैं। चलो तो मिलते हैं वापस आपको नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत। ओके।